बॉलीवुड अभिनेत्री Sara Ali Khan ने मंगलवार 16 मई को लहंगा पहनकर रेड कारपेट पर चलकर और गर्व से अपना देसी अंदाज दिखाते हुए कान्स डेब्यू किया। उन्होंने Cannes Film Festival के इस इवेंट में अभिनेत्री पारंपरिक पोशाक में नजर आई। इवेंट में सारा ने celebrity fashion designer Abu Jani और संदीप खोसला द्वारा डिजाइन किए गए और हाथ से बने हुए आइवरी लहंगे को चुना। रेड कारपेट से सारा की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इस दौरान एक वीडियो भी वायरल हो रहा है, जहां वह इस बारे में बात कर रही हैं कि कैसे उन्हें अपनी भारतीयता पर गर्व है और इस तरह के वैश्विक कार्यक्रम में शामिल होने का उनके लिए क्या मतलब है। तो आइए जानते हैं क्या कहा Sara Ali Khan ने। तो यह पूछे जाने पर कि कान्स में प्रदर्शन पर वह कैसा महसूस कर रही हैं, इस पर उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि थोड़ी सी नर्वस तो हूँ, मैं हमेशा किसी दिन यहाँ आने की ख्वाहिश रखती थी, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि मैं यहाँ हूँ। सारा ने इसके बाद बताया कि उन्होंने कान्स में लहंगा पहनने क्यों चुना। उन्होंने कहा कि यह पोशाक पारंपरिक भारतीय और हाथों से बना हुआ है और मुझे हमेशा अपनी भारतीयता पर बहुत गर्व रहा है और इसलिए यह मेरा प्रतीक है। मुझे लगता है कि यह ताज़ा है, आधुनिक लेकिन पारंपरिक भारतीय भी है। यह पूछे जाने पर कि इंडस्ट्री में काम करने वाले भारतीय सेलिब्रिटीज इन इवेंट से क्या लाभ प्राप्त करते हैं, इस पर सारा ने जवाब देते हुए कहा, मुझे लगता है कि निश्चित रूप से वैश्विक मान्यता प्राप्त होती है और मुझे लगता है कि दुनिया एक छोटी और छोटी जगह बन रही है जहां संस्कृतियों का यह सम्मेलन सुंदर है। यह बहुत अच्छा है कि हम यहाँ आकर बहुत कुछ सीख सकते हैं, अंतर्राष्ट्रीय फिल्में देख सकते हैं, अपने व्यक्तित्व, अपनी संस्कृति को आप लोगों तक पहुंचा सकते हैं। For more Bollywood news, please subscribe to our channel Bollywood Hiccups.